So hello everyone, how are you all? कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो लास्ट जो मेरा लेक्चर था उसमें गाइज मैंने आप लोगों से एक सवाल पूछा था कि आप लोगों को क्या लगता है कि क्या शेयर क्रॉपर्स को उनका हक मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो इसके बारे में लास्ट हम लोगों ने एक क्वेश्चन देखा था। लेकिन आगे इस सेकंड पार्ट को अगर हम शुरू करें Indigo का, उससे पहले थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं कि लास्ट लेक्चर में हमने क्या देखा है, ताकि उसकी एक कनेक्टिविटी बन सके। तो लास्ट लेक्चर में हमने देखा कि शुक्ला जी जो हैं वो जाते हैं गांधी जी के पास अपनी शेयर क्रॉपर्स जो किसान हैं, पीसेंट्स हैं, उनकी समस्या लेकर के, और उन्हें अपने साथ चंपारण लाना चाहते हैं कि वे चंपारण उनके साथ आएँ और उनके लिए कुछ ना कुछ करें। गांधी जी उस समय असमर्थता जताते हैं कि अभी तो चलना संभव नहीं हो पाएगा, आगे से आगे सारे कार्यक्रम तय हैं, लेकिन फिर भी वो कहते हैं कि प्लीज़ आइए। तो गांधी जी उस समय असमर्थता जता करके ही बात को रख देते हैं कि भाई अभी चलना संभव नहीं हो पाएगा। तो गांधी जी जहाँ जहाँ जाते हैं शुक्ला जी उनके साथ साथ जाते हैं। थोड़े समय बाद जब उन्होंने उनके दृढ़ संकल्प को, दृढ़ निश्चय को देखा कि भाई साहब ये तो लेके ही जाएंगे, बिना ले जाए तो मानेंगे नहीं, तो एक बार जब सेवाग्राम के आश्रम पर जब बैठे हुए थे शुक्ला जी, तो वहाँ उन्होंने कहा कि सर प्लीज़ अब तो चलिए। तो उन्होंने कहा कि भाई अभी नहीं चल पाऊंगा। तो बोले कि चलिए कोई बात नहीं, मुझे एक तारीख बता दीजिए। तो बताते हैं कि भाई फला फला तारीख को मेरा कलकत्ता के अंदर एक सेशन है, तुम वहाँ आ जाना, वहाँ अपन मिलेंगे और वहाँ से तुम मुझे ले चलना। तो ऐसा ही होता है, उस दिन शुक्ला जी वहाँ चले जाते हैं, उनसे मिलते हैं और उन्हें लेकर के पटना आ जाते हैं, जहाँ पर वो पंडित राजेंद्र प्रसाद जो हैं उनसे मिलाने के लिए उन्हें ले जाते हैं। लेकिन वो उस समय घर में नहीं होते हैं तो उनसे मिल पाना संभव नहीं हो पाता। तो वहाँ से फिर वो मुजफ्फरपुर चले जाते हैं, जहाँ पर मलकानी जी को वो लेटर लिखते हैं और वहाँ पर जा कर के कुछ समय के लिए रुकते हैं और जानकारी और साक्ष्य जुटाते हैं। इसी के साथ में ये भी बताया गया कि किस प्रकार से ब्रिटिश ऑफिसर्स और लैंडलॉर्ड जो थे, ज़मींदार लोग जो थे, वो किस तरीके से किसानों को वहाँ एक्सप्लॉइट कर रहे थे, उनका शोषण कर रहे थे। ठीक है गाइस, तो इन सब चीज़ों को हम लोगों ने देखा। इसके आगे का चैप्टर जो है वो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। So let's start. At this point Gandhi arrived in Champaran और इस समय तक गांधी जी चंपारण पहुंच चुके थे। He began by trying to get the facts, और उन्होंने शुरुआत की तथ्यों को इकट्ठा करने से, तथ्यों की जानकारी प्राप्त करने से। First he visited the secretary of British Landlords Association. सबसे पहले वो गए और secretary of British Landlords Association जो है, संगठन जो है, उसके सेक्रेटरी से मिलने। The secretary told him that they could not give, they could give no information to an outsider. Secretary ने उनसे कहा कि वो किसी बाहरी व्यक्ति को कोई भी जानकारी नहीं दे सकते। Gandhi answered that he was no outsider, और गांधी जी ने इस बात का जवाब दिया कि वो आउटसाइडर नहीं हैं।
अरे भैया मेरे देश में अगर मैं ही आउटसाइडर हूं तो फिर इनसाइडर कौन होगा? आउटसाइडर तो भाई साहब आप लोग हो जो हमारे देश में आकर के जम के बैठे हुए हो। तो गांधी जी ने क्या कहा कि भाई मैं कोई आउटसाइडर नहीं हूं, मैं अपने ही देश में आउटसाइडर कैसे हो सकता हूं। नेक्स्ट, अगले ही समय Gandhi ji called on the British official commission of the Tirhut division in which the Champaran district lay. उसके बाद गांधी जी जो है उन्हें मिलने के लिए बुलाया गया ऑफिशियल कमिश्नर जो है तिरहुत डिवीजन के, डिवीजन कहा जाता है संभाग को, है ना, डिवीजन का मतलब यहाँ क्षेत्र या वो मत मानना, संभाग को कहा जाता है। तीन चार जिले पांच जिले मिलकर के एक डिवीजन बना दिया जाता है। तो उसके जो कमिश्नर थे उनसे मिलने के लिए गए, चंपारण डिस्ट्रिक्ट उन्हीं के अंडर में आता था। The commissioner जो आयुक्त थे वहां पर, Gandhi reports proceeded to bully me and advise me to forthwith to leave Tirhut. और गांधी जी जो है उन्होंने ये बताया कि उन्होंने आगे बढ़ते हुए मुझे धमकाने का, डराने का प्रयास किया और मुझे सलाह दी कि तुरंत प्रभाव से बिना देर किए मुझे तिरहुत संभाग जो है छोड़कर चले जाना चाहिए। क्योंकि ये <laughs> कमिश्नर भाई साहब जो है इनको भी डर लगने लगा कि अब ये गांधी जी यहाँ आ गए तो मतलब मेरे ही संभाग में कुछ ना कुछ गड़बड़ करेंगे, कुछ ना कुछ आंदोलन वांदोलन चलाएंगे और फिर जो है वॉइस रॉयस वगैरह जो है वो आकर के मुझे गालियां देंगे। तो इसलिए इन्होंने क्या करा, तुरंत गांधी जी को बुलाया, बोला आप तुरंत प्रभाव से तिरहुत डिस्ट्रिक्ट छोड़ के चले जाओ, मेरे डिस्ट्रिक्ट में या जो मेरे अधिकार का क्षेत्र है वहाँ कुछ मत करो भाई, दया करो मेरे ऊपर। तो तिरहुत डिस्ट्रिक्ट से जाने के लिए तुरंत आदेश दिया। गांधी did not leave, लेकिन गांधी जी वहां से नहीं गए। इंस्टेड उसकी बजाय ही proceeded to Motihari the capital of Champaran. और चंपारण का जो सबसे प्रमुख क्षेत्र है, कैपिटल जो है मोतिहारी, वो वहां जाने के लिए रवाना हो गए। सेवरल लॉयर्स अकम्पेन्ड हिम, बहुत सारे लॉयर्स उनके साथ थे। At the railway station, railway station पे वास्ट मल्टीट्यूड ग्रीटेड गांधी, बहुत बड़ी भीड़ ने गांधी जी का स्वागत किया। He went to a house and using it as headquarters, वो एक घर में गए और उस घर को हेडक्वार्टर्स यानी अपना, हिंदी में कहा जाता है मुख्यालय, उसे मुख्यालय के तौर पर उन्होंने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। कंटिन्यूड his investigation, उन्होंने अपनी जांच को जारी रखा, आगे से आगे जांच करते गए कि क्या-क्या तथ्य हैं। A report came in that a peasant had been maltreated in a nearby village. और उसी समय एक रिपोर्ट आई, उसी समय एक समाचार उन्हें प्राप्त हुआ कि एक किसान को बुरी तरीके से पीटा गया, उसके साथ बहुत दुर्व्यवहार किया गया है पास के ही एक गांव में। Gandhi decided to go and see. Gandhi ji ने तय किया कि मैं खुद वहां जाऊंगा और देखूंगा। The next morning he started out on the back of an elephant. और अगले दिन सुबह वो एक हाथी पर बैठ करके और मोतिहारी जाने के लिए निकल गए, वो मोतिहारी जाने लगे। He had not proceeded far, वो ज्यादा आगे ज्यादा दूर नहीं गए थे, जस्ट उन्होंने जाना शुरू ही किया था। When the police superintendents in his carriage Gandhi compiled, वो ज्यादा दूर नहीं गए थे, तभी एक पुलिस सुपरिटेंडेंट जो है वो एक कैरिएज के अंदर एक बग्गी लेकर के वहाँ आया और गांधी जी को उसने आज्ञा मानने के लिए कहा, जो आज्ञा दी गई थी तिरहुत डिस्ट्रिक्ट छोड़कर जाने के लिए। The messenger drove, और गांधी जी को वो अपने साथ बिठा करके ले गया। Gandhi home where he served him with a official notice, और उन्हें गांधी जी को ले जाकर के उनके घर पे, उनके मुख्यालय पर छोड़ दिया और वहाँ जाकर उसे एक ऑफिशियल, गांधी जी को एक ऑफिशियल नोटिस दे दिया टू क्विट चंपारण इमीडिएटली, कि वो चंपारण छोड़ करके तुरंत प्रभाव से चले जाएँ। Gandhi ji signed a receipt for the notice and wrote on it that he would disobey the order. सबसे शानदार समय, इतिहास की सबसे महान घटनाओं में से एक घटना है ना। तो गांधी जी जो है उन्होंने उसकी रिसिप्ट ली, उस पर साइन किया, साइन करके उन्होंने नोटिस पे ये लिख के दे दिया कि मैं आपकी इस आज्ञा का पालन करने से मना करता हूं, या मैं आपकी अवज्ञा करता हूं आपके इस आदेश की, या आपके इस आदेश को मैं नहीं मानना चाहता। ये वो प्रमुख घटना है जहां से सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ कि हमें किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना, हमें किसी से लड़ाई झगड़ा करने की आवश्यकता नहीं है। अगर मुझे आपको किसी काम के लिए मना करना है तो मैं प्रेम पूर्वक भी मना कर सकता हूँ। अगर कोई विद्यार्थी मुझसे कहता है कि सर आप ऐसे पढ़ाओ, तो वो गुस्से में कह सकता है कि आप ऐसा करो, ऐसा मत करो, लेकिन सामान्यतः जवाब कैसे देना चाहिए? नहीं बेटा, मैं जैसे पढ़ा रहा हूँ मैं वैसे ही पढ़ाऊंगा। तो इसे कहते हैं सविनय अवज्ञा, कि आप जो मुझे आज्ञा दे रहे हैं उसका मैं सम्मान के साथ और विनम्रता के साथ मना कर रहा हूं आपको कि मैं आपकी आज्ञा नहीं मानने वाला या मैं आपकी आज्ञा का पालन नहीं करूंगा। तो कभी भी अगर किसी भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति ऐसा कोई काम करने के लिए आपको कहे जो काम आप नहीं करना चाहते, तो उससे लड़ने की, भिड़ने की जरूरत नहीं। प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ उसे मना कर दीजिए, मैं नहीं करूंगा, कोई दिक्कत नहीं, उसमें क्या दिक्कत है, कोई परेशानी थोड़ी है। तो इस प्रकार भी किया जा सकता है। सविनय अवज्ञा आंदोलन की यहाँ से एक तरह से आप शुरुआत मान सकते हैं या पहली बार विचारधारा मान सकते हैं। In consequence Gandhi received a summon, और इसके परिणाम स्वरूप गांधी जी को एक समन प्राप्त हुआ। समन क्या होता है कि कोर्ट में हाजिर होने के लिए जब कोर्ट से कोई अनुमति या आदेश पत्र आता है कि आपको फलाना फलाना तारीख को इतनी बजे आपको कोर्ट में उपस्थित होना है, तो उसको समन कहा जाता है, ठीक है। तो उन्हें कानूनी आदेश मिला to appear in court the next day, कि अगले दिन आपको कोर्ट में उपस्थित होना है। All night Gandhi remained awake, पूरी रात गांधी जी जगे रहे। जगे इसलिए नहीं रहे कि उन्हें कोई डर था, वो जगे इसलिए रहे कि मैं सारे जो लोग हैं उन्हें सारी रणनीति बता दूं कि भाई ऐसा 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 आगे हमें करना है, क्योंकि कल अगर मैं कोर्ट गया और वहां से उन्होंने मुझे जेल भेज दिया तो मैं मेरा ये जो आंदोलन या यहाँ पे चंपारण के किसानों को बचाने के लिए मैंने इतने दिनों में जो भी प्रयास किया है वो सब शून्य हो जाएगा। इसलिए वो रात भर जगे रहे। He telegraphed Rajendra Prasad to come from Bihar. उन्होंने राजेंद्र प्रसाद को बिहार से आने के लिए टेलीग्राफ भेजा विथ इन्फ्लुएंशियल फ्रेंड, उनके प्रभावशाली या ताकतवर दोस्तों के साथ। He sent instruction to the ashram. उन्होंने आश्रम के लोगों के लिए भी निर्देश भेजे कि भाई क्या करना है क्या नहीं करना है। He wired a full report to the viceroy. और जो उन्होंने सारी छानबीन की थी, जो सारी खोज की थी, उसको भी टेलीग्राफ के थ्रू उन्होंने टेलीग्राम के थ्रू क्या किया था, उन्होंने वायर के थ्रू वॉइस राय को सारी की सारी रिपोर्ट्स भेज दी थी। Morning found the town of Motihari black with peasants. तो सुबह ये पाया गया कि मोतिहारी के जितने भी जो टाउन है मोतिहारी का, वो पूरा का पूरा किसानों से भरा हुआ था। They did not know Gandhi's record in South Africa. उन्हें गांधी जी के साउथ अफ्रीका वाले विषय में उन्हें पता नहीं था कि गांधी जी जो है वो साउथ अफ्रीका में क्या करके आए थे, तो वो रंग भेद नीति के खिलाफ लड़के आए थे। किसके खिलाफ लड़ाई लड़ी थी उन्होंने? रंग भेद, श्वेत और अश्वेत के मध्य जो वहां पर युद्ध चल रहा था, जंग चल रही थी कि अश्वेतों के अधिकार पूर्ण तरह से निरस्त कर दिए गए थे, रद्द कर दिए गए थे, केवल श्वेत लोगों के पास ही विशेष अधिकार थे। उसके खिलाफ उन्होंने साउथ अफ्रीका के अंदर अपना युद्ध जो है या अपनी जो भी तरीका है उनका विनम्रता से बात करने का, उससे उन्होंने प्रारंभ किया था। They had merely heard that a Mahatma who wanted to help them was in trouble. उन्होंने केवल इतना सुना कि कोई महात्मा है जो उनकी मदद करने आया है और वो परेशानी में फंस गया है, विद द अथॉरिटीज, अधिकारी लोगों के साथ। द स्पॉन्टेनियस डेमोन्स्ट्रेशन, और अचानक से या सहज रूप से जो डेमोन्स्ट्रेशन, जो प्रदर्शन हुआ वहां पर, इन थाउजेंड्स, हजारों की तादाद में लोग आ गए अराउंड द कोर्ट हाउस, और उस कोर्ट हाउस को चारों तरफ से घेर लिया। Was the beginning of their liberation, यही उनकी स्वतंत्रता की शुरुआत थी। फ्रॉम फियर ऑफ ब्रिटिश, जो ब्रिटिशर्स का उनके मन में भय था, डर था, उससे अब वो धीरे धीरे मुक्त हो रहे थे, धीरे धीरे निकल रहे थे। जैसा कि गांधी जी चाहते थे कि भाई कोर्ट जाने से कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं होने वाला। सबसे पहली चीज़ ज़रूरी है कि इनके मन में अंग्रेज़ों के प्रति जो डर बैठा हुआ है या अंग्रेज़ों से जो डर है इनको, वो डर निकलना ज़रूरी है। और गांधी जी को जब पता चल, जब लोगों को पता चला कि गांधी जी को कैद किया जा रहा है या हो सकता है अब अंदर ले जाकर के इनके ऊपर कोई इनको सजा सुना देंगे, तो उन्होंने पूरे कोर्ट हाउस को चारों तरफ से हजारों लोगों ने घेर लिया। द ऑफिशियल्स फेल्ट पावरलेस, जितने भी वहां पर अफसर थे वो बिल्कुल ही शक्तिहीन महसूस कर रहे थे, विदाउट गांधीज कोऑपरेशन, बिना गांधी जी की सहयोग के। लेकिन यहां पर गांधी जी ने सहयोग करने से मना नहीं किया, यहां पर गांधी जी ने उनका सहयोग किया।
He helped them regulate the crowd. Gandhi ji ने मदद की उनकी कि वो इस पूरी भीड़ को नियंत्रित कर सकें। He was polite and friendly. Gandhi ji का व्यवहार बहुत ही विनम्र और मित्रतापूर्ण था। He was giving them concrete proof that their might hitherto dreaded and unquestioned could be challenged by Indians. He was giving them concrete proof. वो एक ठोस उन्हें सबूत दे रहे थे कि उनका माइट, उनकी शक्ति जो है अब तक की जो डराने वाले जो काम थे और अनक्वेश्चन्ड थे, यानी कि जिन पर लोगों का साहस नहीं था कि उनसे अंग्रेजों से, अंग्रेज ऑफिसरों से सवाल कर सके, वो विरोध विहीन जो उनका भाव था, could be challenged by Indian, उसे चुनौती दी जा सकती है भारतीयों के द्वारा। यानी कि यहाँ पर इसे पता है क्या कहा जाता है, ये एक तरह का एक साइकोलॉजिकल गेम है कि हजारों लोग इकट्ठे हैं, तुम्हें मारने पीटने के लिए इकट्ठे नहीं है। अगर मारेंगे तो गांधी जी कह रहे हैं मैं मारने भी नहीं दूंगा। विनम्रता से मित्रतापूर्ण बात कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ उन्हें ये एहसास भी दिला रहे हैं कि भैया जैसा तुम भारतीयों को समझते हो भारतीय वैसे नहीं है, साहसी लोग हैं। इसे कहा जाता है राजनीति की भाषा में शक्ति प्रदर्शन करना। अपनी शक्ति का प्रयोग नहीं करना, केवल शक्ति का प्रदर्शन करना कि भाई हम इतने हैं और ऐसे हैं, अब आप देख लो आगे आपको क्या करना है, लेकिन रहेंगे हम विनम्रता से, ठीक है। The government was baffled. Government जो है चकरा गई है, उनके समझ में नहीं आ रहा कि इसको बुला तो लिया। अब गांधी जी अभी देखना अंदर मजे लेंगे इन सबके कि इनको बुला तो लिया, अब करें क्या। तो प्रोसिक्यूटर यानी कि जो वादी था, पक्षकार का जो वकील था, caution the जज टू पोस्टपोन the trial. उन्होंने जज से कहा कि भाई इनको बुला तो लिया समन करके, लेकिन बाहर के हालात देख करके और हमें समझ में ही नहीं आ रहा कि हम करें क्या इनके अगेंस्ट खड़े होके। तो उन्होंने कहा कि इसकी, इसको स्थगित कर दो, आगे की कोई तारीख दे दो ट्रायल के लिए। अपारेंटली स्पष्ट, the authorities wished to consult their superiors, क्योंकि जो अथॉरिटीज थे, जितने भी वहां पे अधिकारी लोग थे, वो अपने सुपीरियर्स यानी कि जो उनके उच्च अधिकारी थे उनसे विचार विमर्श करना चाहते थे कि साहब गांधी जी ऐसे ऐसे आ गए, हमें समझ में नहीं आया क्या करें, तो हमने लेकर के उनको कोर्ट में बुला लिया, वो भी राजी राजी कोर्ट में आ गए, उन्होंने मना भी नहीं किया नहीं आएंगे, लेकिन हजारों लोगों ने कोर्ट को घेर लिया। अब क्या करें आगे, इनको छोड़ देवें कि इनको रोकें कि क्या करें। तो वो विचार विमर्श करना चाह रहे थे अपने उच्च अधिकारियों से, तो इस वजह से वो चाहते थे कि अगली कोई तारीख दे दी जाए, यानी कि सुनवाई को पोस्टपोन कर दिया जाए। गांधी प्रोटेस्टेड, लेकिन गांधी जी ने इस बात का विरोध करना शुरू कर दिया अगेंस्ट the delay, कि देरी क्यों हो रही है भैया, तुमने कोर्ट में बुलाया, तुमने समन भेजा, मैं आ गया, कार्रवाई शुरू करो, ये देरी क्या हो रही है यहाँ पे। He read a statement pleading guilty, he was involved, he told the court in a conflict of duties.
On the one hand not to set a bad example as a law breaker, on the other hand to render the humanitarian and national service for which he had come. ठीक है, तो यहाँ पर पूरी की पूरी बात क्या है कि he read a statement pleading guilty. उन्होंने अपने आप को अपराधी मानते हुए उन्होंने एक स्टेटमेंट पढ़ा, यानी कि उन्होंने अपना कोर्ट में स्टेटमेंट दिया और अपने आप को अपराधी स्वीकार कर लिया। He was involve, उन्होंने कहा कि हाँ साहब आप कह रहे हो कि तुम इन्वॉल्व थे ऐसी गतिविधि में जो तुम्हें नहीं करना चाहिए था, हाँ साहब मैं इन्वॉल्व था। He told the court, उन्होंने कोर्ट से सीधा सीधे तौर पर क्या कहा कि विरोधाभास की स्थिति हो रही है मेरे कर्तव्यों में, मेरी जो ड्यूटीज हैं, मेरे जो कर्तव्य हैं, उनमें विरोधाभास की स्थिति उत्पन्न हो गई थी। ऑन द वन हैंड, एक तरफ तो not to set a bad example as a law breaker, कि मैं कानून का उल्लंघन करने वाला या कानून को तोड़ने वाला बनकर के एक बुरा व्यक्ति या एक बुरा उदाहरण नहीं बनना चाहता था। ऑन द अदर हैंड, और दूसरी तरफ to render the humanitarian and national service, और दूसरी तरफ मैं मानवीय और राष्ट्रीय सेवा से अपना पीछा नहीं छुड़ा सकता था या उसे पीछे नहीं छोड़ सकता था, मुझे अपनी मानव जाति की और राष्ट्र की सेवा करनी ही थी। तो दो बातें थी भैया, इस विरोधाभास को समझ लो। ये विरोधाभास बहुत सारे लोगों के बहुत सारे कई बार जीवन में अलग-अलग क्षणों में आता है, इसे समझ लेना बहुत ज़रूरी है। अंतिम निर्णय निश्चित तौर पे आपका होगा। तो उन्होंने कहा कि भाई तुम्हें जब सुपरिटेंडेंट ने कहा कि तिरहुत डिस्ट्रिक्ट छोड़ के चले जाओ, तुम गए क्यों नहीं? तुमने क्यों मना कर दिया कि भाई मैं नहीं जाऊंगा, मैं विनम्रता के साथ मना करता हूं कि मैं नहीं जाऊंगा, तिरहुत डिस्ट्रिक्ट छोड़ करके, चंपारण छोड़ के मैं नहीं जाऊंगा, ऐसा क्यों किया तुमने? तो इस पर उन्होंने कहा कि साहब मेरे सामने दो कर्तव्य थे, एक कर्तव्य तो ये कि सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस मुझे कह रहे हैं कि भाई आप चले जाइए तो मैं चला जाऊं, एक कर्तव्य तो ये है कि भाई वो कह रहे हैं जाओ तो फिर मैं, मुझे जाना चाहिए, क्योंकि कानून के वो एक रखवाले हैं और उनकी तरफ से आदेश आया तो मुझे मानना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ चंपारण के जो लोग हैं उनके प्रति जो मेरा कर्तव्य है, या मेरा देश मेरा राष्ट्र जो है उसके प्रति जो मेरा कर्तव्य है, अगर मैं यहाँ से चला जाता तो मैं उस कर्तव्य को पूरा नहीं कर पाता। तो मैं दोनों कर्तव्यों के द्वंद्व में फंसा हुआ था, इसलिए मैं अपने आप को अपराधी मानता हूं। यानी कि उन्होंने इतनी स्मार्टली अपनी बात कह दी, अपने आप को अपराधी भी मान लिया और लास्ट में बता दिया कि भैया मैं अपराधी नहीं हूं। लास्ट में ये भी उन्होंने क्लियर कर दिया। He disregarded the order to leave, उन्होंने उल्लंघन किया था चंपारण छोड़ के जाने के ऑर्डर को, not for want of respect for lawful authorities but in disobedience to the higher law of our being, the voice of conscience, he asked the penalty due. तो उन्होंने क्या कहा कि not for want of respect for lawful authorities, मैंने जाने से मना इसलिए नहीं किया कि मुझे कोई बहुत सम्मान चाहिए था कि जो कानून से जुड़े हुए जो अधिकारी हैं वो मुझे मेरा सम्मान करें, but in obedience to the higher law of our being, लेकिन जो उससे भी बड़ा लॉ है, उससे भी बड़ा जो कानून है आज्ञाकारिता का, अपने आप में जो व्यक्ति के खुद के अंदर होता है, द वॉइस ऑफ कॉन्शियस, अपने खुद के विवेक की। और वैसे कॉन्शियस के लिए एक शब्द है जो मैं ज्यादा पसंद करता हूं इस्तेमाल करना, आत्मा या अंतरात्मा शब्द होता है, है ना। तो अंतरात्मा की जो आवाज है उसका जो कानून है मेरे लिए वो महत्वपूर्ण है। ही आस्क्ड पेनल्टी ड्यू, और उन्होंने पूछा कि बताइए साहब जो भी आप दंड देना चाहें वो आप दंड मुझे दे दीजिए, दंड लेने से या दंड को स्वीकार करने से मैं मना नहीं कर रहा। The magistrate announce that he would pronounce sentence after two hours recess, और मजिस्ट्रेट ने एक घोषणा की कि वो सजा जो है या दंड का निर्णय जो है वो दो घंटे के बाद करेंगे, दो घंटे का रिसेस, एक छुट्टी हो गई, इंटरवल हो गया, मध्यांतर के बाद में करेंगे। And ask Gandhi to furnish bail for those 120 minutes, और गांधी जी से कहा कि काम करो तुम अपनी जमानत करवा लो 120 मिनट्स के लिए। गांधी रिफ्यूज, और गांधी जी ने मना कर दिया, क्योंकि गांधी जी अगर जमानत करवा लेते ना तो उन्हें मौका मिल जाता गांधी जी पर ब्लेम करने का या गांधी जी को उल्टा फंसाने का। गांधी जी ने मना कर दिया, मुझे क्या जमानत करानी, मैं बैठा हूं यहीं पे बैठा हूं, मैं तो कहीं नहीं जा रहा। 120, दो घंटे की बात है ना, 120 मिनट की बात है ना, बैठा हूं मैं तो यहीं बैठा हूं, आप तो आओ वापस सजा दो मुझे, जो भी आप पेनल्टी देना चाहते हो, जो भी आप सेंटेंस देना चाहते हो, सजा देना चाहते हो, दीजिए आप। द जज रिलीज हिम विदाउट बेल, लेकिन जज ने उसको, उनको कहा कि आप बिना बेल के ही चले जाओ, बिना जमानत के ही चले जाओ आप तो, लेकिन जाओ यहां से, क्योंकि सत्य जो होता है ना वो परेशान होता है ना जितना, वो उतना परेशान करता भी है। कोई ऐसा व्यक्ति जिसके प्रति आपने अपराध किया हो, आपने किसी के प्रति अपराध कर दिया, आपने किसी को चोट पहुंचा दी, हानि पहुंचा दी, अब आप चाहते हो कि उस व्यक्ति को मन में तो पता है कि आप क्या कर रहे हो, आपको भी मन में पता है आपने क्या किया, अब आप चाहते हो कि यार वो व्यक्ति मेरे सामने ना आए, क्योंकि वो सामने आता है तो एहसास दिलाता है कि मैं कितना गलत व्यक्ति हूं, तो उसको सामने देखना भी अपने आप में एक सजा है। तो यहां पर मजिस्ट्रेट और इन सबके साथ यही हो रहा है कि गांधी जी बस आप जाओ, आपको जो करना है करो, लेकिन हमारे सामने ऐसे बैठे मत रहो कि देखो साहब ये तो मेरी अंतरात्मा की आवाज़ सुनता कि कमिश्नर साहब की आवाज़ सुनता, किसकी आवाज़ सुनता साहब? अंतरात्मा ने कहा कि मानव सेवा और राष्ट्र सेवा सबसे ऊपर है, सबसे पहले है, इसलिए मैंने साहब अवज्ञा कर दी। अब आप बताइए साहब, ये मुझे जाने के लिए कह रहे थे, अब ऐसी बात पे मजिस्ट्रेट क्या कहेगा बेचारा, उसके पास कहने के लिए कुछ शब्द नहीं है, उसके पास कोई भाव नहीं है। उन्होंने कहा चलो साहब दो घंटे बाद सजा सुनाएंगे। तो बोला एक काम करो दो घंटे के लिए जमानत करो। बोले नहीं साहब मैं ठीक हूँ, मुझे नहीं करवानी जमानत। तो लास्ट में जाओ बाबूजी वैसे ही जाओ, बिना जमानत करवाए जाओ, क्या दिक्कत है, लेकिन यहाँ मत बैठे रहो हमारे सामने। When the court रिकन्वेंट, जब कोर्ट की कार्रवाई पुनः शुरू हुई, द जज सेड, जज ने कहा, he would not deliver the judgment for several days, कि वो आगे कई दिनों तक इस पर अपना फैसला नहीं सुना पाएगा। मीनवाइल, इस दौरान ही allowed Gandhi to remain at liberty, उन्होंने गांधी जी को स्वतंत्र रहने की अनुमति दे दी कि तब तक मैं कई दिनों तक अभी फैसला नहीं सुना पाऊंगा, जब तक आप जाओ तब तक आप स्वतंत्र हो। ऐसा करके उन्होंने गांधी जी को छोड़ दिया। Rajendra Prasad, Brajkishore Babu, Maulana Azharul Haq and several other, और बहुत सारे अन्य मुख्य जो लॉयर थे, प्रोमिनेंट जो लॉयर्स थे, हैड अराइव्ड फ्रॉम बिहार, वो बिहार से आ चुके थे। दे कंफर्ड विथ गांधी, उन्होंने बातचीत की, विचार विमर्श किया गांधी जी के साथ। What would they do if he was sentence to prison, कि उन्हें क्या करना चाहिए अगर गांधी जी को जेल में भेज दिया जाता है, सजा दे दी जाती है जेल में जाने की। गांधी आस्क्ड, गांधी जी ने पूछा, वाई, क्यों? The senior lawyers replied, senior lawyers ने जवाब दिया, they had come to advise and help him, वो लोग यहाँ पर गांधी जी की सहायता करने और उन्हें सलाह देने आए हैं। If he went to jail there would be nobody to advise and they would go home, अगर वे जेल चले जाते हैं तो कोई भी व्यक्ति नहीं होगा जो उन्हें सलाह दे सके और सारे लोग जो अभी आए हुए हैं बिहार से वो अपने अपने घर चले जाएंगे। What about the injustice to the share croppers, Gandhi demanded. तो गांधी जी ने जवाब की मांग की कि भैया तुम यहाँ मेरे लिए आए हो, अरे मैं तो खुद यहाँ चंपारण के किसानों के लिए आया हूं, तो अगर मैं जेल चला गया तो पीछे से कोई राय देने वाला नहीं होगा और तुम सब घर चले जाओगे। तो मतलब तुम यहाँ मुझे जेल से बचाने आए हो या शेयर क्रॉपर्स के लिए आए हो? मैं तो खुद यहाँ शेयर क्रॉपर्स के लिए आया हूँ, मैं कोई यहाँ पे पंगे लेने थोड़ी आया था ब्रिटिश ऑफिशियल से, मैं तो चंपारण के जो किसान हैं, पीसेंट जो हैं, उनकी समस्या का समाधान करने आया था। तो इस बात पे गांधी जी ने कहा कि भाई जो शेयर क्रॉपर्स के साथ जो अन्याय हो रहा है उसके बारे में क्या। The lawyers withdrew to consult, और लॉयर जो है पीछे हटने लगे इस बात से, विचार विमर्श करने से या बातचीत करने से। Rajendra Prasad has recorded the Upshot of their consultation. Rajendra Prasad ji जो है उन्होंने पूरा का पूरा रिकॉर्ड किया, उस पर ध्यान दिया, जो भी परिणाम था उनके कंसल्टेशन का, विचार विमर्श का। They thought, उन्होंने विचार किया अमंग्स देमसेल्फ, अपने आप में ही, that Gandhi was totally a stranger, कि गांधी जी पूर्ण रूप से एक बाहरी व्यक्ति हैं, एक अजनबी व्यक्ति हैं। एंड येट, और फिर भी, he was prepare to go to prison for the sake of the peasants, कि किसानों की भलाई के लिए, किसानों को बचाने के लिए वो एक बाहरी व्यक्ति होकर के भी जेल जाने को तैयार हैं कि हाँ कोई बात नहीं, मुझे जेल भेज देंगे तो मैं तो चला जाऊंगा, मैं तो था, खड़ा था वहां पे कोर्ट में, मैं तो कह रहा था भैया सुनाओ सजा, सुना देते मैं तो चला जाता जेल। तो राजेंद्र प्रसाद ने सबको इकट्ठा किया, उन्होंने कहा कि यार सोचने वाली बात है कि एक व्यक्ति बाहर से कहीं से आता है, गुजरात से आता है और आकर के कहता है कि हाँ भाई कोई बात नहीं, तुम्हारे को तुम्हारे हक दिलाने के लिए, तुम्हें न्याय दिलाने के लिए अगर मुझे जेल भी जाना पड़ा तो मैं चला जाऊंगा, मैं तैयार हूं जाने के लिए। और हम लोग जो यहीं के हैं वो इनके बारे में कुछ भी नहीं कर रहे, जबकि वो बाहरी व्यक्ति होकर के भी उनके लिए जेल जाने को तैयार है। If they on the other hand, अगर वे खुद दूसरी तरफ, being not only resident of the adjoining district, अगर वे स्वयं ही आसपास के निवासी नहीं होते, but also those who claim to have the serve the peasant, बल्कि ये लोग केवल आसपास के डिस्ट्रिक्ट के निवासी ही नहीं है, बल्कि ये लोग वो वकील लोग हैं जो दावा करते रहते हैं हमेशा कि हमने किसानों की सेवा की है, हमने सर्व किया है किसानों को, हमने किसानों का हमेशा पुरजोर समर्थन किया है और उनका पक्ष रखा है कोर्ट में जाकर के। Should go home, क्या हमें घर चले जाना चाहिए? It would be shameful desertion, तो ये एक बहुत ही शर्मनाक पलायन होगा या भाग जाने की घटना होगी। तो यहाँ पर राजेंद्र प्रसाद थोड़ा सा लोगों की अंतर आत्मा को जगाने का प्रयास कर रहे हैं कि यार बाहरी व्यक्ति आकर के और इनके लिए जेल जाने को तैयार है, अपन आसपास के डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले ही नहीं है, बल्कि अपन हमेशा से कहते हैं ना छाती चौड़ी करके कहते रहे हैं कि भैया हम तो वो लोग हैं जिन्होंने हमेशा से किसानों का साथ दिया है, किसानों को हमेशा सपोर्ट करने वाले हैं। शर्म नहीं आएगी अगर यहाँ से लौट कर वापस घर चले जाएंगे तो, या यहाँ से अगर घर पलायन कर जाते हैं, लौट जाते हैं, तो ये तो बड़ी शर्मनाक बात है हमारे लिए, क्योंकि हम समाज में तो हम किसानों के हितैषी बने घूमते हैं और आज जब किसानों के हित की वास्तविक बात हो रही है तो हम ऐसा विचार कर रहे हैं कि गांधी जी पूछ रहे हैं कि भाई किसानों का क्या, और हम पलट के जवाब भी नहीं दे रहे कि भाई किसानों का क्या, right. They accordingly went back to Gandhi, और इसी बात के दौरान वे वापस गांधी जी के पास गए and told him they were ready to follow him into jail, और उन्होंने कहा कि वे बिल्कुल तैयार हैं गांधी जी के पीछे पीछे जेल जाने के लिए।
The battle of Champaran is won, he exclaimed. उन्होंने विस्मय और भावावेश के साथ कहा कि चंपारण का ये जो युद्ध है ये जीत लिया गया है। Then he took a piece of paper and divided the group into pairs. उसके बाद उन्होंने कुछ कागज के टुकड़े लिए और जितने लोग खड़े थे उनमें से पेयर में, यानी दो दो लोगों का नाम एक एक पर्ची पर लिख दिया, लिख दिया, पुट डाउन द ऑर्डर, और एक क्रम से लिख दिया, in which each pair was to court arrest. जिसमें क्या होना था कि अगर गांधी जी को अरेस्ट कर लिया तो जितने भी वकील हैं उन सबका नाम लिख दिया दो दो के जोड़े में, ठीक है, और कहा कि भाई अगर मुझे जेल हो जाती है तो तुम मेरे पीछे जेल जाने को तैयार हो, तो डेली एक पेयर, यानी कि दो दो वकील डेली जाकर के अपने आप को कोर्ट अरेस्ट कराएँगे। कोर्ट में जाके कहेंगे साहब हम भी गांधी जी के साथ थे, हमें भी अरेस्ट कर लो, डालो जेल में। तो एक बार में अगर 20 जने जाएँगे तो एक बार ही हेडलाइन बनी, रोज अगर 20, आ, दो लोग जाएँगे तो 20 दिन तक रोज हेडलाइन बनेगी। गांधी जी इस मामले में बहुत ही, आप ये कह सकते हैं कि स्मार्ट व्यक्ति थे। गांधी जी के समय में फेसबुक नहीं था, गांधी जी के समय में व्हाट्सएप नहीं था, टीवी नहीं थे, रेडियो और समाचार पत्र भी बहुत सीमित थे, है ना। तो बहुत ज़्यादा उनके पास ऐसा अपॉर्चुनिटी नहीं थी, ऐसा कोई संसाधन नहीं था कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपनी बात पहुंचा सके कम से कम समय। इसलिए कभी भी कुछ भी वो करते थे ना, तो हमेशा आप देखोगे कि अराउंड 20 टू 40 डेज का वो उसको चलाते थे। कोई भी मूवमेंट चलाते थे तो कम से कम 20 दिन, 40 दिन, 60, 100, 150 दिन का चलाते थे, ताकि जब तक ये चलता रहेगा ना लगातार, तब तक क्या है, बात फैलने में टाइम लगता है। एक जने से दूसरे जने तक पहुंची, दूसरे से तीसरे तक, तीसरे से चौथे तक। तो गांधी जी ये सोचते थे कि एक बार में जाकर के सारे अगर कैद हो गए तो फिर मजा नहीं आएगा, एक ही न्यूज़ बनेगी और जहां तक फैल सकेगी फैलेगी, फिर रुक जाएगी। लेकिन अगर रोज दो लोग जाकर के अपने आप को अरेस्ट कराएंगे तो उससे क्या होगा, बात को फैलने में टाइम लगेगा। जितनी बात फैलेगी उतने लोग इकट्ठा होंगे, जितने लोग इकट्ठा होंगे उतना ज्यादा सरकार पर प्रेशर रहेगा, उतना ज्यादा सरकार पर दबाव बनेगा, ठीक है। तो इस तरीके से उन्होंने क्या किया, दो दो लोगों के पेयर बना दिए, pair was to court arrest, कि उन्हें कोर्ट में जाकर के अपनी गिरफ्तारी देनी है। सेवरल डेज लेटर, कई दिनों के बाद, Gandhi Gandhi received a written communication from the magistrate informing him that the lieutenant governor of the province had ordered the case to be dropped. तो कई दिनों के बाद गांधी जी को एक रिटर्न कम्युनिकेशन का मतलब क्या होता है, लेटर या पत्र।
लेटर मिला या पत्र मिला, संदेश मिला मजिस्ट्रेट से, यानी कि जज साहब ने खुद नहीं भेजा था। इन्फॉर्मिंग, उन्हें बताते हुए दैट द लेफ्टिनेंट गवर्नर के लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है प्रोविंस के, इस राज्य के, उन्होंने आदेश दिया है कि इस केस को ड्रॉप कर दिया जाए, यानी इस केस को समाप्त कर दिया जाए। Civil disobedience has had triumphed, civil disobedient की यहाँ पर जीत हुई थी, सविनय अवज्ञा आंदोलन की जीत हुई थी। सविनय अवज्ञा आंदोलन का सीधा सीधा तात्पर्य अपन कई बार बात कर चुके हैं इस शब्द के बारे में, विनम्रता के साथ किसी की आज्ञा का पालन करने से मना कर देना, है ना। आपका दोस्त अगर आपको फालतू की चीजों में इन्वॉल्व करना चाह रहा है ना, तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चलाओ उसके सामने। उसे लड़ाई करने की जरूरत नहीं है, झगड़ा करने की जरूरत नहीं है, दोस्ती तोड़ने की जरूरत नहीं है, प्यार से मुस्कुरा के मना कर दो, भाई पढ़ाई छोड़ चल खेलने चलते हैं, भाई मैं नहीं जा रहा, तू जा, <laughs> ठीक है। तो इतना प्यार से बात करने पर भी बात स्पष्ट रूप से समझाई जा सकती है कि मुझे नहीं जाना खेलने, मुझे अभी पढ़ना है, आप जाइए खेलिए, है ना। तो ऐसा हो सकता है। The first time in the modern India, पहली बार आधुनिक भारत में सिविल डिसोबीडियंस की जीत हुई थी, सविनय अवज्ञा आंदोलन की जीत हुई थी। Gandhi and the lawyers now proceeded to conduct a far flung inquiry into the grievances of the farmers. Gandhi ji और बाकी जो वकील लोग थे उन्होंने अब अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ाया, उन्होंने कंडक्ट करना शुरू किया, अलग-अलग जाके बैठकें करना शुरू की। अ फार फ्लंग, व्यापक, बहुत ही लंबे चौड़े स्तर पे उन्होंने इंक्वायरी करना शुरू की कि ग्रीवियंसेस, जितनी भी शिकायतें हैं किसानों की, उन सबको लेके आओ। पहले तो केवल थोड़े से शेयर क्रॉपर, शेयर क्रॉपर छोड़ो, सारे किसानों की, किसी भी किसान की कोई भी समस्या लेके आओ, बात करेंगे उस पर। डिपोजिशंस, बयान दर्ज कराए गए, साक्ष्य दर्ज कराए गए। By about ten thousand person were written down, यानी लगभग दस हजार किसानों की शिकायतें नोट की गई एंड नोट्स मेड, और उन पर टिप्पणियां लिखी गई, नोट्स बनाए गए। ऑन अदर एविडेंस, और दूसरे जो गवाह थे, बयान थे, डॉक्यूमेंट्स, एविडेंस के जो डॉक्यूमेंट्स थे, जो भी साक्ष्य या तथ्य थे, उनके डॉक्यूमेंट्स तैयार किए गए, वर कलेक्टेड, उन्हें एक जगह पर इकट्ठा किया गया। The whole area throbbed with the activity, पूरा का पूरा इलाका इस हलचल, इस गतिविधि से हिल गया था। ऑफ द इन्वेस्टिगेटर्स, जो भी जांच करने वाले लोग आ रहे थे। And the vehement protest of the landlords, और वेहेमेंट और बहुत उग्र रूप से विरोध करने लगे थे लोग बाग लैंडलॉर्ड्स का, यानी कि जमींदारों का। जो जमींदार लोग थे उनका सभी लोग बहुत पुरजोर तरीके से विरोध करना उन्होंने शुरू कर दिया था। देखो गांधी जी यहाँ पर हमें एक छोटी सी चीज बताते हैं।
कल एक विद्यार्थी का मैंने, कल शायद आज, कल नहीं आज अभी थोड़ी देर पहले एक ग्रुप में मैंने एक इलेवेंथ क्लास या ट्वेल्थ क्लास के विद्यार्थी का, मुझे ठीक से ध्यान नहीं है, एक मैसेज पढ़ा कि अभी तक हमें सिलेबस भी नहीं पता। कितनी मतलब ताज्जुब की बात है कि आप लोग बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो। मान लीजिए अपन इसे एक कल्पनात्मक उदाहरण मान लेते हैं कि एक बारहवीं का विद्यार्थी कहता है कि मुझे अभी तक पता ही नहीं है मेरा कोर्स क्या है, पता ही नहीं है क्या टॉपिक कितने नंबर का आने वाला है। जहां तक मैं मानता हूं आप सभी लोग या तो कंप्यूटर पे या फिर मोबाइल पे इस क्लास को देख रहे होंगे। कितना मुश्किल है एक बार गूगल पे जाकर के अपने सिलेबस को डाउनलोड करके और खुद से देखना, कितना मुश्किल हो सकता है। लेकिन क्या होता है ना कि आत्मनिर्भरता है नहीं, किसी और पे ही निर्भर होकर के हमेशा काम करना है। मैं कई बार अपने विद्यार्थियों से कहता हूँ, सर आप ये करा दो, सर आप ये करा दो, सर आप ये कर दो, सर आप ये दे दो। तो मेरा कई बार कहने में आ जाता है ना चाहते हुए भी कि बेटा परीक्षा देने भी मुझे ही ले चलना, कि सर आप ये पेपर दे दो। आत्मनिर्भरता एक ऐसा गुण है कि आप खुद पर निर्भर होकर के काम करना थोड़ा तो शुरू कीजिए। और दूसरी चीज, ये जो लास्ट पैराग्राफ है इससे हमें क्या मिल रहा है कि अभी तक गांधी जी कोर्ट नहीं गए। ये पूरा एपिसोड जो है गांधी जी की लाइफ में एक साल तक चलेगा, एक साल। और एक साल में आप कम से कम ये मान के चलिए कि सातवां आठवां महीना चल रहा है, अभी तक गांधी जी कोर्ट नहीं गए, बैठ करके केवल प्लानिंग कर रहे हैं। आप सोचिए कि उन्होंने प्लानिंग को कितना समय दिया है। हम लोगों को तो प्लानिंग की छोड़ो, यहाँ पे तो सिलेबस ही नहीं पता अभी तक, तो सिलेबस देख करके उसकी प्लानिंग करना कितना महत्वपूर्ण है। तो आप लोग, मेरा नेक्स्ट लेक्चर आए उससे पहले पहले डिटेल्ड पूरा सिलेबस की जानकारी होनी चाहिए आपको कि आपके क्या चीज़ कितने नंबर की आने वाली है, किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं। ये दो टॉपिक क्लियर होने चाहिए। अगले लेक्चर में मैं कोई ना कोई क्वेश्चन उससे रिलेटेड ज़रूर पूछूंगा कि बताओ मेरे को एंड टू एंड भी कि कितने मार्क्स की राइटिंग पोर्शन है, या कितने मार्क्स का आपके ग्रामर है, या कितने मार्क्स की आपकी कौन सी बुक है, Flamingo कितने मार्क्स की है, विस्टास कितने मार्क्स की है, कोई भी सवाल पूछ सकता हूँ। ठीक है गाइस, चलो आगे देखते हैं। तो I hope आज का लेक्चर आपको अच्छे से समझ में आया होगा, आपने अच्छे से एंजॉय किया होगा। तो take care of yourself, I will see you soon in the next lecture. Till that, bye bye, see you soon.